नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अमेरिका में भारतीयों के खिलाफ नस्ली हिंसा के मामले बढ़ने के बाद दो साल में 80 हजार भारतीयों ने नए गन लाइसेंस लिए हैं। अमेरिका में रहने वाले 40 लाख भारतीयों में पहले बंदूकें रखने का ट्रेंड नहीं था। दो साल पहले मात्र चालीस हजार भारतीयों के पास ही बंदूकें थी। अमेरिका के नेशनल फायर आर्म्स सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार अब गन लाइसेंस वाले भारतीयों की संख्या बढ़कर एक लाख बीस हजार हो गई है। सर्वे के अनुसार बीस हजार भारतीयों ने गन लाइसेंस के लिए अप्लाई करने का मानस बनाया है। अमेरिका में भारतीय समुदाय सबसे शांतिप्रिय समझा जाता है। यहाँ पर 100 अमेरिकियों पर 120 बंदूकें हैं। अमेरिकी जांच एजेंसी एफबीआई की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका में 2020 में भारतवंशी अमेरिकियों पर हमले 500 प्रतिशत बढ़े हैं। इनमें से ज्यादातर हिंदू धर्मावलंबी है। उधर उत्तरी अमेरिका में हिंदुओं के संगठन कोहना के निकुंज त्रिवेदी का कहना है कि जिस भी देश में हिंदू जाकर बसते हैं वे वहां के विकास में योगदान देते हैं। पिछले पांच साल के दौरान हिंदुओं पर हमलों की घटनाओं में तेजी आई है। फिंकेलस्टाइन के मुताबिक अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया जैसे बड़े देशों में हिंदुओं पर हिंसा बढ़ी है। हिंदू फोबिया को एक साजिश के तहत बढ़ाया जा रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।